नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। ये वीडियो tula rashi वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 12 जनवरी मंगलवार का दिन है। ऐसे में tula rashi वाले जातकों पर दुखों का पहाड़ टूटने वाला है, जिसको रोक पाना भी tula rashi वाले जातकों के लिए असंभव माना जा रहा है। मित्रों, मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती हैं। मनुष्य को कभी धन दौलत की प्राप्ति होती है तो कभी कई प्रकार की समस्याएं और संकटों का सामना करना पड़ता है। मनुष्य हर समय अपने आप को परिवर्तित करने के लिए व्याकुल रहता है। इस साल आपके जीवन में कुछ ऐसी ही घटनाएं tula rashi वाले जातकों को दिखाने वाली हैं। मित्रों, जिनके कारण tula rashi वाले जातकों के जीवन में बेचैनी का भाव आ सकता है, मन परेशान रह सकता है, परंतु आप चिंता न करें, आपको कुछ महत्वपूर्ण सावधानी से परिचित करवाएंगे। और वो कहते हैं ना, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। भगवान जब एक रास्ता किसी भी मनुष्य के बंद करते हैं तो सौ रास्ते को खोल देते हैं। ऐसा ही हाल आपके बार tula rashi के जातकों को होंगे, जिनके कारण इन लोगों के जीवन के सारी समस्याओं से, दुख तकलीफों से, आर्थिक तंगियां और परेशानियों से इन लोगों को छुटकारा दिलवाएंगे, इनके व्यापार व्यवसाय में बढ़ोतरी करवाएंगे और इन लोगों के सोचे हुए कार्य भी अवश्य सफल होंगे। तथा tula rashi वाले जातकों के सारे शत्रुओं को अब सदा मिलने वाली हैं। आप व्यापार व्यवसाय के जगत में काफी नाम बनाने वाले हैं, आपका परचम लहराने वाला है। लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो मित्रों, tula rashi वाले जातकों को इस समय मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होंगी। इस समय बोलचाल की भाषा पर आपको ध्यान देने की जरूरत होगी, क्योंकि आप जो भी बोलें बहुत ही सोच समझ कर बोलें। कार्यस्थल पर जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। आमदनी आपके निरंतर बने रहेंगी, लेकिन खर्चे भी आपके बने रहेंगे। आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं रह सकती हैं, जिन कारणों से आप थोड़ी परेशानी में रह सकते हैं, परंतु पारिवारिक माहौल को अच्छा बनाए रखने के लिए आपको चिंतन भी करना पड़ सकता है। समस्याओं का प्रतिरोध करने की आप अवश्य कोशिश करें। समस्याओं को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। आप कुछ मुश्किल हालात, बीमारी या जद्दोजहद से निकलने में सफल होंगे। tula rashi वाले जातकों को आत्मशक्ति को इकट्ठा करके अंदर की सकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि करने के लिए यह समय बहुत ही उत्तम रहेगा। व्यावसायिक और व्यापारिक संदर्भ में पिछली गलतियों से आप सबक ले सकते हैं और अनुभवी जनों की सहायता से निर्णय लेना भी आपके लिए शुभ रहेगा। आर्थिक स्थितियां भी आपकी काफी अच्छी होंगी।
आपको जीवन साथी के साथ मनोरंजन करने के लिए कहीं महत्वपूर्ण स्थलों का आनंद लेने के मौके भी प्राप्त होने वाले हैं। मित्रों, इस समय आप लोगों को प्रेम tula rashi वाले जातकों के मित्र भी इस समय आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाने का कार्य कर सकते हैं। आपकी यात्राएं अधिक हो सकती हैं। आपको अपने वरिष्ठों और अधिकारियों से सहायता और पुरस्कार की प्राप्ति होंगी। आप अपने कार्यस्थल पर भी प्रशंसा के पात्र होंगे, जो आपकी संतुष्टि को बढ़ाएगा, आपके धन दौलत में बढ़ोतरी करवाएगा। आर्थिक संदर्भ में त्वरित पैसा बनाने की योजनाएं और आकर्षक प्रस्तावों से आपको दूर रहना भी आपके लिए बेहतर होंगे। इनसे आने वाले महीनों में आपकी समस्याएं हो सकती हैं। आप कई प्रकार की मुसीबत में पड़ सकते हैं, इसलिए इस समय परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंध काफी अच्छे होंगे। घरेलू माहौल आपका अच्छा बना रहेगा। अगर आप किसी को प्रपोज करने की योजना बना रहे हैं तो ऐसा करने के लिए आपका यह समय आदर्श रहेगा। आपके बच्चों का स्वास्थ्य भी आपकी चिंता का कारण जरूर बन सकता है।
भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में बहुत सारे अच्छे शुभ कार्य को करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपका भाग्य भी घोड़े से भी तेज दौड़ने वाला है। आप अपने जीवन में काफ़ी अच्छे खुशखबरी और कई प्रकार के स्वास्थ्य में परिवर्तन कर सकते हैं। बेकार के ख्यालों में आप अपने ऊर्जा को बर्बाद न करें। आपका दिन आपके लिए काफ़ी शुभ है। आपके ज़िंदगी में राजयोग का निर्माण हो रहा है। नौकरी की तरक्की पाने के कई अवसर मिल सकते हैं। व्यापारियों को किसी डील में अच्छा मुनाफा मिल सकता है। धन की बचत कर सकते हैं। आपको पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में अच्छे परिणामों की हासिल होंगे। प्रेमी के साथ आपके संबंध काफ़ी अच्छे होंगे। नौकरी में आपका करियर में आपको सहयोग मिल सकता है। आपके जीवन में आपको विशेष बड़े परिवर्तन देखने को प्राप्त हो सकते हैं। आय में बढ़ोतरी होंगी। नए नियमों से आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिल सकता है। व्यापार धंधा आपका अच्छा रह सकता है। आपको अधिक से अधिक धन लाभ हो सकते हैं। आपको तरक्की मिलने के योग रह सकते हैं। आपका यह समय खुशियों से भरा रह सकता है। बेरोजगार युवाओं को नौकरी पाने के नए अवसर मिल सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत अधिक रहेंगी। सरकारी काम भी आपके आसानी से पूरे होंगे। आपके सोचे हुए काम पूरे होंगे। आपको अधिकारी का पूरा सहयोग मिल सकता है। आपकी आमदनी, व्यापार और अन्य उपक्रमों में बढ़ोतरी होंगी। यदि आप नौकरी पेशा वाले हैं तो आपकी आय में वृद्धि होंगी, पदोन्नति मिल सकती है। आप अपने कार्य क्षेत्र में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल कर सकते हैं। धन के मामले में आप बहुत ही भाग्यशाली साबित होंगे। प्रॉपर्टी के मामले में आपको सफलता हासिल होंगी। आपको जीवन में अधिक मेहनत से धन लाभ हो सकता है। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी हो सकती है। आप अपने सपनों को साकार करने का प्रयास कर सकते हैं। मित्रों, आपको जीवन में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपका कोई महत्वपूर्ण कार्य भी सफलतापूर्वक पूरे होंगे। कार्य क्षेत्र में सफलता के साथ साथ आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है। आपको बहुत ही जल्द बड़ी सफलता मिल सकती है। आपकी लव लाइफ मजबूत होंगी। परिवार में खुशियां रह सकता है। यदि आपने किसी प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लिया था तो उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है। बच्चों के प्रति आपकी भावनाएं अच्छी होंगी। आप अपने शत्रुओं से थोड़ा सा संभल कर रहने की कोशिश करें। घर परिवार के लोगों का भरपूर सहयोग मिल सकता है। धन प्राप्ति की प्रबल संभावना रह सकते हैं। आप अपने जीवन में प्रेम संबंधों की नई शुरुआत कर सकते हैं। इसके लिए आपका समय काफी अच्छा रह सकता है। आपका पुराना अटका हुआ पैसा भी वापस मिल सकते हैं। आप अपनी ताकत और अपनी बुद्धिमत्ता से कठिन समस्याओं का हल कर सकते हैं।
आपको समय रहते अपने जीवन में लाभ की प्राप्ति होंगी, आपके महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे, आपके द्वारा किया गया निवेश भी बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। आप अपने समस्याओं से, दुख तकलीफों से छुटकारा भी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में आपको विशेष बड़े खुशखबरी मिल सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य प्राप्त होंगे। तेजी से प्रगति करते हुए समाज में आप अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। व्यापार में आपको लाभ हो सकता है, आपकी आमदनी में तरक्की होंगी, आपके अंदर आत्मविश्वास बढ़ सकता है, आर्थिक रूप से आप सुरक्षित होंगे। आप अपने प्रेमी के साथ आनंददायक समय व्यतीत कर सकते हैं। घर परिवार में खुशियों का आगमन होंगे। आप अपने कार्यों को सफलतापूर्वक प्राप्त कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन में मेलजोल बना रहेगा। व्यापार से जुड़े मामलों में आपको अधिक धन लाभ हो सकता है। आप लोगों के जीवन में खुशियाँ भरे पला सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थितियाँ मजबूत होंगी। आप अपने सभी कामों में सफलता को हासिल करेंगे। अच्छी अच्छी खुशखबरी भी आप लोगों को हासिल हो सकते हैं। खुशियों के स्तर में बढ़ोतरी होती रही आपको दिखाई दे सकती हैं। अपनों का पूरा गौर करके रखने की जरूरत होगी। आपको कोई बड़ी खुशखबरी आप लोगों को मिल सकती है तथा आप अपनी परेशानी का अंत कर सकते हैं। आप अपने कार्य में सफलता को हासिल कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन में मेलजोल बना रहेगा। व्यापार से जुड़े मामलों में आपको अधिक धन लाभ हो सकता है। आप लोगों के जीवन में खुशियां भरे पल आने वाले हैं तथा आप लोगों को जीवन में दिन प्रतिदिन आपको लगातार आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। शारीरिक स्थितियों में आपको परिवर्तन होंगे। आप अगर किसी लाइलाज बीमारी से ग्रसित हैं तो उनसे भी आपको छुटकारा मिल सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र में अपने पैसों के संबंधित समस्याओं को दूर कर सकते हैं। आपको जीवन में आगे बढ़ने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपका आने वाला समय बहुत ही शुभ और काफी शानदार रहने वाला है। आप अपने कार्य क्षेत्र में आपकी किस्मत और बिजनेस मित्रों का पूरा सहयोग मिल सकता है। आप नए स्रोतों को खोल सकोगे जिनसे कि आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होंगे। ऑफिस में आपके बॉस से वाहवाही मिल सकती है। आपकी सेहत पर पहले से बेहतर होंगी और आपको जीवन में देवी माँ की कृपा से धन धान्य में बढ़ोतरी होंगी। आपको ननिहाल पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। अचानक से आपको किसी समारोह में जाने का मौका मिल सकता है। आपको कारोबार के दौरान जबरदस्त मुनाफा मिल सकते हैं। चारों तरफ से आपको धन का आगमन हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन में आने वाली सारी की सारी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। आप अपने जीवन में कई बड़े बदलाव देख सकते हैं। आप अपने जीवन में तेजी से प्रगति करते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आपको शिक्षा के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में और आपको व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में अधिक धन की प्राप्ति होंगी। जितना ज़्यादा हो सके दूसरों की भलाई में लग जाएं। आप अपने जीवन में सामान्य से तेजी से बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत होंगे। पारिवारिक विवादों और लड़ाई झगड़ों से दूर रहने की आवश्यकता है तथा आपको लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपकी सोई हुई किस्मत भी आपके जागने वाली है। आप लोगों की किस्मत बदलने वाली है। आपकी मनोकामनाएं पूरी होंगी। अचानक से आपको भारी धन लाभ हो सकता है। घर में धन का आगमन हो सकते हैं। आर्थिक तंगियां दूर होंगी। आपके काम धंधे में बन रही रुकावटें भी हनुमान जी की कृपा से दूर होंगी। व्यापार व्यवसाय में आपको बहुत ही ज्यादा फायदा मिल सकता है। श्री राम जी की कृपा से आप अपने लाभ के अवसर भी प्राप्त कर सकते हैं।
जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में आपको मुनाफा मिल सकता है। बेरोजगार लोगों को अच्छे रोजगार की प्राप्ति होंगी। अच्छी प्रेम जीवन में आपको अच्छे नतीजे भी प्राप्त होंगे। आपकी आमदनी में जबरदस्त बढ़ोतरी होंगी। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि व्यापारियों को व्यापार में अप्रत्याशित परिणाम मिल सकता है। आपके कुछ पुराने कार्य हल हो सकते हैं। आपके द्वारा की गई कड़ी मेहनत भी रंग ला सकते हैं। भागीदारों के सहयोग से आप अपने कारोबार में कुछ नया बदलाव कर सकते हैं। अचानक लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आने वाला समय आपके धन कमाने के नए नए साधन भी प्राप्त करवा सकता है। आपका शुभ समय शुरू हो जाएगा। आपको कारोबार के क्षेत्र में लगातार सफलता हासिल होंगी। सामाजिक क्षेत्र में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत रहेगा। पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेंगी। जीवन साथी और बच्चों के साथ बेहतरीन समय व्यतीत कर सकते हैं। घर परिवार में मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है और कुछ महत्वपूर्ण लोगों के साथ आपके संपर्क स्थापित हो सकते हैं। जीवन में आपको अनेक बड़े बड़े परिवर्तन भी देखने को मिलेंगे। जीवन में आपको अब और ज़्यादा खुशियां हासिल होंगी और आपको इस समय जितना ज़्यादा हो सके अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने की जरूरत रह सकते हैं, क्योंकि क्रोधित अवस्था आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकती हैं। जितनी तेजी से आप दूसरों की भलाई करेंगे, उतनी ही तेजी से प्रगति करते हुए समाज में आप अपनी अलग पहचान बनाने में स्थापित कर सकते हैं और आपके दुखों और तकलीफों से और आपको कई प्रकार की मुसीबतों से छुटकारा मिल सकता है। मित्रों, आपके जीवन में इस समय व्यापार भी आपका अच्छा चल रहा है। यात्राएं आपके लिए शुभ हो सकती हैं। आपका शुभ समय शुरू हो चुका है और धन लाभ का योग बन रहा है। आपको सफलता मिल सकती है। बड़े लोगों से सहयोग मिल सकता है। आप अपने जीवन में तेजी से प्रगति करते हुए आगे बढ़ेंगे। आपके प्यार की गाड़ी भी तेजी से आगे बढ़ सकती है। आपका प्यार व्यापार दोनों उन्नति कर सकता है तथा प्यार, मेलजोल और आपसी सुझाव से इजाफा हो सकता है और आपको अपनी छवि को बरकरार रखने की जरूरत रह सकते हैं। नौकरी के क्षेत्र में शुभ समाचार मिलने के योग बन रहे हैं। आपका भाग्य प्रबल रहेगा। भाग्य के बलबूते आपके बहुत सारे काम पूरे हो सकते हैं। आमदनी में बढ़ोतरी होंगी। जमीन जायदाद और प्रॉपर्टी के मामले में लाभ मिल सकता है। आपके जीवन में नए रिश्तों की शुरुआत हो सकती है। प्यार और पैसे में आपको तरक्की मिल सकती है। रुका वदन भी वापस मिल सकता है। आपके आर्थिक हालातों में सुधार हो सकता है। आपको कुछ नए संपर्क बन सकते हैं। आपके सोचे हुए अधिकतर कार्य भी पूरे हो सकते हैं। आपको बहुत बड़ी जल्दी ही बड़ी कामयाबी मिलने वाली है और अचानक से कुछ बड़े रुके कार्य भी आपके सही समय पर होते हुए देखने को मिलेंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके रिश्तों में नई शुरुआत हो सकती है। अविवाहितों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त हो सकता है। विवाह के मार्ग में आ रही बाधाएं दूर हो सकती हैं। आपको माता पिता का आशीर्वाद मिलेगा, जिनसे आपका हर कार्य बिना रुके पूर्ण होंगे। आमदनी के स्रोत बढ़ सकते हैं और किसी काम में जीवन साथी की सलाह आपके लिए बहुत ही काम आने वाली है। तथा मित्रों, आपके जीवन में इस समय बड़ा परिवर्तन होने वाला है और आप किस्मत का साथ भी आपको मिलने वाला है।